गाजर का हलवा बहुत बार बनाया भी होगा और खाया भी होगा, लेकिन क्या आपने कभी बिना गाजर घिसे टेस्टी और इजी गाजर का हलवा बनाया है? अगर नहीं तो मेरी तरह से बना के ज़रूर देखें। घर के छोटे बड़े सब इसे बहुत पसंद करेंगे। तो चलिए इस झटपट और इजी गाजर के हलवे को बनाना शुरू करते हैं। आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। गाजर का हलवा बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पे एक किलो गाजर। गाजर को अच्छे से धो लेना है। गाजर जितना लाल होगा उतना ही वो मीठा और टेस्टी होगा। तो हो सके तो लाल वाला गाजर चुने। अब इसका छिलका निकाल लेंगे। छिलका निकालने से गाजर के ऊपर छोटी छोटी जो मिट्टी लगी होती है वो पूरी निकल जाती है। तो इसी तरह से एक एक करते हुए सारे गाजर का छिलका निकाल लेंगे। अब इसके आगे और पीछे का जो एक्स्ट्रा हिस्सा है वो निकाल लेना है और इसके मीडियम साइज़ के पीसेस कर लेना है। ये बहुत ही आसान है। इसी तरह से एक एक करते हुए सारे गाजर के हम पीसेस कर लेंगे। तो ये मैंने सारे गाजर के एक एक करते हुए पीसेस कर लिए हैं। अब चलते हैं हलवा बनाने की तरफ। तो कढ़ाई में जो पीसेस करे हुए गाजर है वो डाल देंगे और इसी में डालेंगे एक लीटर दूध। एक किलो गाजर के लिए मैंने यहाँ पे एक लीटर दूध लिया है। अब सिंपली हमें ये जो गाजर है दूध में उबालना है। तो तेज़ आंच पे दूध को उबाल देंगे। जब तक दूध हल्का गाढ़ा ना हो तब तक इसे उबालते जाना है। बीच बीच में चम्मच से इसे मिलाते जाएंगे। इस तरह से जो गाजर दूध में उबाले जाते हैं उसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहे तो इसमें कुकर में भी बना सकते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगी कुकर से ज़्यादा आप इसे कढ़ाई में बनाएं। इसका गाजर का जो कलर है वो भी मेंटेन रहेगा और जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो बीच बीच में चलाते हुए ये अभी आप देख सकते हो जो दूध है हल्का सा गाढ़ा होना शुरू हो चुका है और जो ये हमारा गाजर भी है वो भी अच्छा पक चुका है। तो ये एक चम्मच में लेके देखेंगे और इसे दूसरे चम्मच से हल्का सा मैश करें। ये बहुत ही आसानी से देखिए टूटने जा रहा है, मतलब ये सॉफ्ट बन चुका है गाजर एकदम। अब इस गाजर को हम मैशर की मदद से मैश करेंगे। तो सिंपली जैसे हम गाजर आलू को मैश करते हैं वैसे इस गाजर को मैश करेंगे। ये बहुत ही इजी तरीका है। अब ये गाजर को मैंने हल्का हल्का मैश कर लिया है। इसे ज़्यादा बारीक नहीं करना है, हल्का सा मोटा ही रखेंगे। इससे हलवे का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। अब फ्लेम को मैंने यहाँ पे मीडियम आंच पे रखा है क्योंकि हमारी जो कंसिस्टेंसी है वो भी हल्की सी गाढ़ी हो चुकी है। तो अच्छे से मैश करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे घी। घी हमने यहाँ पे आधा कप लेना है, लेकिन ये आधा आधा करके डालेंगे, और आधा कप चीनी। तो घी और चीनी को इसे अच्छे से मिलाना है। चीनी मिलाने के बाद जो कंसिस्टेंसी है वो हल्की सी पतली हो जाती है। तो फिर से इसे पाँच से दस मिनट तक मीडियम आंच पे चलाते जाएंगे।
तो फिर से पाँच से छः मिनट के लिए इसे मीडियम आंच पे मैंने अच्छे से मिला लिया है। तो अच्छे से अब इसे मिलाने के बाद जो बचा हुआ घी है वो इसमें डाल देंगे। आखिर में अगर घी डालते हैं घी जो हलवे में, तो जो हलवे का टेस्ट होता है वो कई गुना बढ़ जाता है। तो ये टिप आप ज़रूर याद रखें, जब भी हलवा बना रहे हो आखिर में बचा हुआ घी डाले आधा, तो हलवे का जो टेस्ट होता वो बहुत ही बढ़िया आएगा। घी को हमें सिर्फ एक मिनट के लिए इसे अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें डालेंगे इलायची पाउडर वन टीस्पून और ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में मैंने यहाँ पे पिस्ता, काजू और बादाम लिए हैं बारीक कटे हुए। थोड़े थोड़े बचा के रखेंगे आखिर में सजाने के लिए। और बस ये ड्राई फ्रूट्स को भी मिला लेंगे और गैस को बंद कर देंगे, क्योंकि हमारा जो गाजर का हलवा है ये बन के रेडी हो चुका है। है ना बनाने में आसान? अब तक का सबसे इजी तरीका होगा इस तरह से गाजर का हलवा बनाने का, और ये आसानी से और झटपट घर पे बन के रेडी हो जाता है। और इसका जो टेस्ट है, जो स्मूथनेस है, घर के बिना दांत वाले बच्चे या बूढ़े भी इसे बहुत ही पसंद से खाएंगे। बस ड्राई फ्रूट स्किप करें इसमें। तो आज का ये हमारा टेस्टी गाजर का हलवा बनके रेडी हो चुका है। बिना गाजर के से ईजीली ये बनके रेडी हो चुका है। तो आज का ये गाजर का हलवा आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं। आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और इसी तरह से मेरे नए वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज का पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू।